World health organisation की 2017 की एक रिपोर्ट के मुताबिक 360 मिलियन अफराद यानी दुनिया की 5% आबादी को समात से महरूमी का आर्जा लाहक है। इनमें से 32 मिलियन बदकिस्मत बच्चे हैं। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हमारे सुनने की हिस्स कमज़ोर होने लगती है। 65 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों में हर तीसरा शख्स इस मर्ज का शिकार है। आलमी अदारा सेहत ने यह भी बताया है कि समात की कमज़ोरी अक्सर पैदाइशी होती है, लेकिन ये काबिल इलाज है। ताहम तशवीशनाक बात यह है कि 1.1 बिलियन नौजवान अपने इर्द गिर्द के माहौल में मौजूद सूती आलूदगी की वजह से मुमकिना तौर पर अपनी समात खो रहे हैं। Khabar Khak के इस एपिसोड में आज हम सदाई शोर अंगेज यानी हम कितनी ऊंची आवाज़ सुन सकते हैं पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को दबाना मत भूलिए ताकि आप तक हमारी आने वाली हर नई वीडियो की इतला पहुंच सके। आवाज़ को decibel में नापा जाता है। मौसम बरसात में हल्की रिमझिम या खज़ां रसीदा पत्तों की सरसराहट की आवाज़ें 30 से 50 decibel तक की होती हैं। ज़मीन पर गिरने वाले किसी एक पत्ते की आहट लगभग 10 decibel होती है, लेकिन बेशतर औकात ये सुनाई नहीं देती। अगर हम ध्यान से सुने तो किसी जगमगाते हुए कुमकुमे की साई साई हम सुन सकते हैं, जो तकरीबन 15 decibel के करीब होती है। सरगोशी के बारे में कहा जाता है कि वो तकरीबन 40 decibel की हामिल होती है और आमतौर पर हमारी गुफ्तगू 60 decibel तक रहती है। सड़क पर दौड़ती हुई एक एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी का गूंजता हुआ सायरन एक ऐसी ही आवाज़ है जो आप ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि ये समा खराशी आपके सामान को नागवार महसूस हो सकती है। ये शोर भी इतना ही बुलंद है जितना तेज़ ऊंचा कोई इंसान चीख सकता है। शरारती बच्चों का गुलगुबार तो आपने ज़रूर सुना होगा। Guinness book of world record में दर्ज है कि 2014 में सिएटल में जारी खेलों के दौरान स्टेडियम में मौजूद शायकीन के हजूम का शोर 142 decibel तक जा पहुंचा था और साइंसदानों का कहना है कि लगभग 140 decibel तक हमारे कान दुखने लगते हैं और इस तरह के शोर में ज़्यादा देर रहने से हमारी समात को नुकसान पहुंच सकता है। अगर आप शोर वाली जगह के काफ़ी करीब हैं तो 150 decibel से ज़्यादा की आवाज़ से आपके कानों के पर्दे फट सकते हैं। कुरान पाक में है कि हज़रत सालेह की नाफरमान कौम समूद को आसमान से एक हैबतनाक चीख की आवाज़ ने हलाक कर डाला था। हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम की तरफ से मारी गई ये बिजली नुमा कड़कदार चीख एक किस्म का अजाब थी। सूरह हूद में है कि उनको एक चंगाड़ ने आ पकड़ा, जिसके नतीजे में वो अपने घरों में इसी तरह औंधे पड़े रह गए। क़यामत के रोज़ भी अल्लाह ताला का एक मुकर्रर फरिश्ता जिसका नाम इसराफील है एक सुर फूंकेगा, जिसकी दहशत से तमाम मौजूदा दम तोड़ देंगी। सूरह अल-ज़ुमर में है कि और सुर फूंका जाएगा तो आसमानों और ज़मीनों में सब बेहोश हो जाएंगे। तो आइए अब हम इन बुलंद अहद आवाज़ों का जिक्र करते हैं जिन्हें हम सुन सकते हैं। हम चंद आलमी वाक़या से आगाज़ करके रोज़मर्रा की आवाज़ों तक आएंगे।
अब तक की तेज तरीन आवाज़ जो इस कुरा अर्ज़ पर सुनी गई वो 1883 में इंडोनेशिया में जावा और सुमात्रा के दरमियान वाक़ जजीरा क्राकाटोटा में आतिश फशा का फटना था, जिससे 35,000 से ज़्यादा अफराद फौत हो गए थे। इस धमाके की गूंज दूर दराज तक रिकॉर्ड की गई। कहा जाता है कि इस धमाके से इर्द गिर्द के 25 मील तक के फासले पर मौजूद लोगों के कानों के पर्दे फट गए। ये आवाज़ मगरबी ऑस्ट्रेलिया के पर्थ शहर में भी सुनी गई, जो जाए हादसे से 1930 मील दूर है। कुछ ज़राए का कहना है कि इसे 3000 मील दूर भी सुना गया। ये ऐसे ही है जैसे लंदन में होने वाले हंगामे का शोर दूर नाइजीरिया में सुनाई दे रहा हो। साइंसी शुहात बताते हैं कि आतिश फशा फटने वाली जगह से 160 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद लोगों तक धमाके की आवाज़ 180 decibel की शिद्दत से पहुंची होगी। ये इंसानी समाज के लिए बहुत हौलनाक है। आतिश असले के माहिरीन के मुताबिक ये आवाज़ 44 बोर पिस्तौल से गोली दागे जाने की गूंज, जो तकरीबन 164 decibel तक होती है, से भी कहीं ज़्यादा बुलंद है। ये तो जिक्र था एक कुदरती धमाके का। आइए अब इंसानी ज़राए से पैदा होने वाली तेज़ आवाज़ों के बारे में गुफ्तगू करते हैं। किसी भी मुहाज़ जंग पर नौजवान सिपाही इस मसनूई शोर से सबसे ज़्यादा मुतासिर होते हैं। मुसलसल गोलाबारी से अगर वो जिस्मानी तौर पर महफूज भी रहे तो इन्हें अपनी समाज से महरूमी का खतरा लाहक रहता है। हम जापान में हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए जाने वाले एटम बमों को फरमोश नहीं कर सकते। इन धमाकों की गूंज तकरीबन 240 decibel तक पहुंच गई थी। साइंसदानों के मुताबिक एक टन बारूदी मवाद का धमाका 210 decibel का शोर पैदा करता है। एक और तेज आवाज़ रॉकेट की है। यकीनन किसी भी रॉकेट को खुला में छोड़ते वक्त बहुत ऊंची आवाज़ पैदा होती है। अब तक का सबसे बुलंद तरीन रॉकेट नासा का स्नैचर भी रॉकेट था। कहते हैं कि ज़मीन से रवाना करते वक्त इसका शोर 205 decibel के करीब पहुंच गया था। ईंधन से चलने वाली बाज़ गाड़ियां और कारखाने भी शोर पैदा करते हैं। चलती हुई मशीनों का शोर 160 decibel तक हो सकता है। बाज़ जानवर भी बुलंद अहंग आवाज़ के हामिल हैं। मसलन एक शेर तकरीबन 114 decibel की शिद्दत से दहाड़ता है और यकीनन ये दिल दहला देने वाली आवाज़ है। लेकिन बाज़ समुद्री महलूक इससे भी बुलंद आवाज़ निकाल सकती है। एक खास किस्म का समुद्री केकड़ा 100 फीट की मुहीत से 140 से 150 decibel का शोर डाल सकता है और ये आवाज़ किसी हवाई जहाज़ के इंजन की आवाज़ से ज़्यादा बुलंद है। पानी के अंदर ये अजीबोगरीब महलूक अपने द्यूहेकल पंजों को इतनी सख्ती से बेचती है कि इससे बुलबुले बनते हैं जो लगभग 200 decibel के शोर पैदा करते हैं। दूसरी बुलंद अहंग आवाज़ नीली वहील की सीटी है। 188 decibel की ये आवाज़ समुद्र में 800 किलोमीटर दूर तक दूसरी वहील बाआसानी सुन सकती है। चूँकि ये शोर पानी के अंदर होता है इसलिए हमारे कान इसे नहीं सुन पाते। मौसीकी यूं तो कानों को भली लगती है, लेकिन बाज़ औक़ात ये शोर अंगेज भी हो सकती है। 2009 में कनाडा के ओटावा शहर में परफॉर्म करते हुए एक म्यूजिक बैंड 136 decibel की हद अबूर कर गया था। ये अब तक की किसी महफिल मौसीकी का सबसे हंगामा खेज प्रोग्राम था। नाच गाने के लिए मशहूर नाइट क्लब शोर गुल के लिहाज से खासे मरूफ है। अगरचा इनकी दीवारें sound प्रूफ होती हैं, लेकिन इनके अंदरूनी माहौल में 85 decibel का शोर हो सकता है। कभी कभार ये 100 से 115 decibel तक पहुंच जाता है। डॉक्टर हमेशा मुतनब्बा करते हैं कि इस सतह के शोर में मुसलसल मौजूदगी से आपकी समाअत को नुकसान पहुंच सकता है।
अभी हाल ही में लार्ज यूरोपियन इकोस्टिक फैसिलिटी ने दुनिया का तेज तरीन sound सिस्टम ईजाद किया। ये कोई म्यूजिकल sound सिस्टम नहीं बल्कि शोर पैदा करने वाला एक जनरेटर है जो कि 154 decibel की शिद्दत से बुलंद तरीन आवाज़ पैदा कर सकता है, जो बनी नौ इंसान की हलाकत खेज़ी के लिए काफ़ी है। मुहज़्ज़ब ममालिक में अपने बाशिंदों की सूती आलूदगी से पाक माहौल को यकीनी बनाया जाता है। हमारे यहाँ भी इस बात का ख्याल रखा जाता है। स्कूल, अदालत और अस्पताल के सामने गाड़ी का हारन ना बजाया जाए। इन इमारतों के करीब सड़क पर नस्ब एक बोर्ड पर भूपों को काटता हुआ ज़रब का निशान हमें यही सबक देता है। आप इस पर किस हद तक अमल करते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नीज़ ये भी कि आपने अब तक जो बुलंद तरीन आवाज़ सुनी वो कौन सी थी। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया और अगली किस्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।